हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं panjiri ladoo. ये टेस्ट में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं और साथ ही साथ बच्चों के तेज़ दिमाग के लिए यह लड्डू बहुत ही हेल्पफुल है। तो चलिए जानते हैं इस रेसिपी के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लगेगा। मेजरमेंट कप के हिसाब से हमने टू कप गेहूँ का आटा लिया है। इस तरह से कटोरी में फुल कटोरी ले सकते हैं। फुल वन कटोरी सूजी ली है। ये मेजरमेंट कप के हिसाब से वन कप है। दो छोटे चम्मच हमने गोंद लिया है। दस काजू के पीस, दस बादाम के पीस लिया है। आधा कप मखाने लिए हैं। टू थर्ड कप हमने चीनी ली है। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं। आधा कप हमने नारियल किसा हुआ लिया है। वन कप घी लिया है। वन फुल कटोरी घी है। सबसे पहले हम पैन रखेंगे। इसे लो मीडियम फ्लेम पे हम हीट करेंगे। इसमें हम पाँच से छः चम्मच घी डालेंगे। इसके बाद हम इसमें गोंद को भूंज लेंगे। इसे लो मीडियम फ्लेम पे ही भूंजना है। अगर आपने हाई फ्लेम पे भूंजा तो यह अच्छे से नहीं भूंजाएगा। गोंद को एडिबल गम गोंद भी बोलते हैं। इसे फ्राई करते हैं तो ये फुल के बड़ा हो जाता है। गोंद का यूज़ आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट में भी किया जाता है। आप अगर इसका सेवन करते हैं तो आपकी हड्डियाँ बहुत ही स्ट्रांग होगी, आपका इम्यूनिटी पावर बहुत स्ट्रांग होगा। ये भी जोड़ों के दर्द है उनमें बिल्कुल राहत मिल जाएगी। अगर शरीर में किसी भी प्रकार की थकावट महसूस होती है तो इसे लेने से वो भी दूर हो जाती है। गोंद हमने फ्राई करके निकाल लिए। अब हमने इसमें हाफ कप मखाने डाले हैं। मखाने को भी अच्छे से घी में भूंज लेंगे। इसमें भी भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। आप चाहे तो अपने मनपसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ले सकते हैं। इसे भी हम निकाल लेंगे। हमें सूजी भूनने के लिए थोड़ा सा घी चाहिए होगा तो हमने यहाँ दो चम्मच घी ऐड किया है। अब हम इसमें सूजी डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे। बिल्कुल इसे लो फ्लेम पे ही भूनना है। अगर आप तेज़ आंच पे इसे भूनते हैं तो ये जल सकती है। आपका आप ख्याल रखिए और इसे लगातार आपको चलाते रहना है। भूनने के बाद ये स्लाइटली ब्राउन कलर की हो जाएगी। आप चाहे तो यहाँ पे सूजी की क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं इस लड्डू में। आप हाफ कप सूजी ले सकते हैं। हमारी सूजी बिल्कुल ब्राउन हो चुकी है और भुन गई है अच्छे से। इसे हम निकाल लेंगे और थोड़ा ठंडा होने के लिए हम इसे रख देंगे। तक ये ठंडा हो रहा है, हम इसी पैन में हम नारियल के डालकर इसे हल्का सा भून लेंगे। हमने इसमें कोई घी ऐड नहीं किया है, ये बिल्कुल गर्म थी। हल्का सा इसे भून लेंगे, भूनकर इसे निकाल लेंगे। फिर हम इसमें आटा भूनेंगे। आटा भूनने के लिए हमें घी जो है ना बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लगेगा, इसलिए हमने मेजरमेंट कप के हिसाब से वन कप घी पूरा लिया है। आप कटोरी के हिसाब से फुल वन कप कटोरी हमने यहाँ पे यूज़ की है इस आटे को भूनने के लिए। जब हम आटे को भूनते हैं तो इसमें बहुत ही प्यारी खुशबू आती है। जब तक ये ब्राउन कलर का हो तब तक हम इसे भूनना है। बिल्कुल धीमी लो फ्लेम पे ही हम इसे भूनेंगे, नहीं तो ये चिपक सकती है, नीचे लग सकती है। आप इस बात का ध्यान रखें।
जब ये आटा अच्छे से भुन जाएगा तो इसमें से घी अपने आप छूटने लग जाएगा। कुछ इस तरह से दिखेगा। हमारा आटा अच्छे से भुन चुका है। अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे और ठंडा होने के लिए इसे रख देंगे। पूरी तरह ठंडा नहीं करना है हमें इसे। ये हल्का सा जब गर्म रहे तब हम इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स मिक्स करेंगे। जो हमने ड्राई फ्रूट्स भुने थे उसे हम मिक्सी में पीस कर इसमें मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो बहुत ज़्यादा बारीक ना पीसें। अब हम इसमें नारियल के आधा कप डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें रवा जो हमने भूंज के रखा था, हम इसे ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और साथ ही हम टू थर्ड कप शुगर भी इसी में अभी ऐड करेंगे। ये हल्का अभी भी गर्म है, हमें इसी वक्त इसमें अच्छे से मिक्स करना है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इस रेसिपी के लिए जो शुगर ली है, वो बिल्कुल परफेक्ट है, ना कम है, ना ज़्यादा मीठा है, बहुत ही परफेक्ट बने हैं ये। तो लीजिए, लड्डू बनाने के लिए हमारा मिक्सचर तैयार है। तो सबसे पहले हम अपने हाथों को घी लगाएँगे, या तो फिर आप पानी लगा सकते हैं और इसे अपने हाथों में लेकर बॉल शेप का बनाना है। यहाँ पर एक बात और नोट कीजिएगा, अगर आपका मिक्सचर ड्राई है तो आप इसमें एक टीस्पून घी ऐड करके इसे फिर से थोड़ा सा गर्म करके आप इसे बाइंड कर लीजिए तो ये लड्डू आसानी से बन जाएँगे। देखिए इस तरह से हमें गोल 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 घुमाना है तो ये हाथों में बिल्कुल गोल शेप ले लेगा और बहुत ही सुंदर हमारा लड्डू बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ मैंने एक पीस बादाम का लगा दिया है, दिखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। सारे लड्डू हम इसी तरह बना लेंगे और ये हलवाई स्टाइल में बनने वाला panjiri ladoo है, जो कि बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस है। बच्चों के ब्रेन के लिए ये बहुत ही अच्छा होता है, इम्यून सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है, हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है। जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनके लिए ये बहुत अच्छा होता है। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में 15 से 20 दिन तक के रख सकते हैं। सिर्फ 500 ग्राम panjiri ladoo का प्राइस मार्केट में 300 से 400 रुपीज़ है। तो क्यों ना आप इसे घर पे ही बनाएं। ये winter special लड्डू है और बहुत ही हेल्दी लड्डू है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, वहाँ पे आप ऑल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुँचेगी। और भी मज़ेदार और टेस्टी हेल्दी रेसिपी के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए। मेरी ईश्वर से प्रार्थना, आप सभी स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें। Thank you for watching.